Hello Everyone, Welcome to the Crystal Concept और सबसे महान वीडियो, महा वीडियो, महा वीडियो, सायंस, 8th Standard Science का IMP 8th Standard Science का IMP, जैसे आप देख सकते हो 9th Standard के Science के IMP ने जो दूम मचाई है पूरा का पूरा प्रफर 9th Standard का मेरे दीवी IP से आया ठा उसी तरीके से ये दावा कर रहा हूँ कि यहाँ पे आपको यहाँ पे जो 8 standard वालों को भी जो IMP में देने वाला हूँ पूरा का पूरा maximum paper इस IMP से आने वाला है और आएगा तो फटा फट अगर आपका science का paper है कल 8 standard वालों का तो यह IMP करके ज़रूर जाना एक बाद देखने में कुछ हैं जाता आदे से 45 गंटा 45 मिनट गंटा गायर 45 मिनट बस आपको इसके उपर काम करना आपका काम कतम 45 मिनट देना 20 मिनट का वीडियो बनेगा और 15 मिनट इस पे 20-25 मिनट आपको चैसे काम करना लेट्स बिगिन 8 standard science IMP शुरू करते हैं पहला living world and classification और microbes सबसे पहला है biological classification का definition this process of dividing living organism into group and subgroup is called biological classification इतने सारे living organism है तो उनको ग्रूप और सब ग्रूप में बाटना बड़ा जरूरी है क्यों इसी को हम बोलते है biological classification रोबर्ट हार्टिंग विटाकर ने क्या किया था living organism का क्ला क्या किया था डिवाइड दे लिविंग और्गेनिजम इन्टू 5 ग्रूप कितने ग्रूप में डिवाइड किया था यह पांच ग्रूप में ठीक है आप है सबसे इंपोर्टन यह वाला डाइग्राम प्रो केरिटिक का मतलब क्या होता है प्रो केरोटिक का मतलब ग्रूप करके यह नहीं होता है यह वाले पे फिलिंग ड्लैंक्स मगेरा आशकता है ज्यान रखना next, monera के अंदर moving small rod microbes are called lactobacilli bacteria ये filling the blanks के लिए आ सकता है all types of bacteria and blue green algai किसके अंदर आते kingdom monera के अंदर आते algai नहीं, blue green algai वापस बोल रहो, algai नहीं, blue green algai monera के अंदर आती है ये बात ज्यान रखना monera का example एख़त करके जाना, vibrio, colliery वगएरा paramecium का diagram करके जाना, paramecium का diagram करके जाना fungi का diagram जरूर करके जाना, ये नाम वगएरा, दो, तिन, चार नाम रियाद कर लेना अच्छे से, ठीक है ना, ये पक्का characteristic of fungi करके जाना, क्या होती है, ये फंगी के character these are non-green, eukaryotic, heterotropic organisms most of them are saprotrops, saprotrops मतलब किसी मरे हुए organism पे क्या करते, feed करते, खाना खाते their cell wall is made up of tough, complex sugar is called chitin chitin वाला feeling the blanks में आ सकता है example bakarist mushroom, ये करके जरूर जाना, फिर classification of micro, एक तो classification of plant kingdom living world का classification अलग है और micro organism का classification अलग है prokaryotic, eukaryotic, bacteria, protista, fungi, alga मैं आपको कुछ videos की link दे दूँँगा, जिसके अंदर मैंने science के papers all करके, exam के पहले वो papers all करके एक बार देखके जरूर जाना, क्योंकि unit test के papers में से question repeat होते है, तो वो भी आप description में जाओ और check कर लेना बाद में, ठीक है, some bacteria, diagram आ सकता, caucus का, caucus, bacillus, bacillus, वाला spirulam और vibrio, comma shape होता, vibrio कोंसा shape होता, comma shape यह ज्यान रखना, तो यह वाला जरूर करके जाना, पेरा मेश्यम का diagram मैंने बता दिया आपको, यहाँ पर वाइरस के बारे में जरूर याद करके जाना, वाइरस का shape कितना होता, approximately 10 nanometer to 100 nanometer, वाइरस are extremely minute, they are found in the form of independent particle, वाइरस is long molecule of DNA and RNA, वाइरस cause many disease to the plant and animal, यह सारी बाते वाइरस के बारे में जरूर करके जाना, ठीक है, फिर यहाँ पर देखो, अलगाई के example, अलगाई के example cholera, यह देखो cholera का यहाँ पर diagram है यहाँ और यह जो example है, यह example करके जाना, अलगाई के example पूछ लेते हैं, यहाँ पर, match the following बगरा में आ सकता है, यह वाला, करके जाना, यह वाला, करके जाना, ठीक है, health, health का definition, क्या होता है, health is a state of complete physical, mental, social, well-beingness and not manually absence of disease, health मतलब सब तरीके से, सातों तरीके से, चतिस तरीके से, संपन्न होना, दोस्ती भी अच्छी होनी चीए, शरीर भी तंदूरस्त होना चीए, पैसा भी होना चीए, सब, इन सब को health में डाला जाता है, type of disease में, according to duration, according to reason में, सबसे important यह, infectious disease, common cold, flu, देंग्यू, फिलते हैं, non-infection, diabetes, diabetes, heart attack, ठीक है न, तो यह एक जामपल याद करना ज़र रहा है, यह चार्ट में बोलूगा, एक बार रीड कर ले न, उपर-उपर से, ठीक है, एक बार रीड कर ले न, उपर-उपर से, यहां पर जान रखना, डेंग्यू, डेंग्यू कौन मटका, जिसके पानी रखने, उसको धक्के रखो, क्लीन रखो, कपड़े अच्छे रखो, पानी जमा मत होने दो, वो सारी बाते आप जरूर करके जाना, इस, टिस डिसीजेश कॉस्ट बाइड है, हईड रखोबिया मतलब उसको पानी से डर लगने लगता है, रखोबिया, फिर नौन-इंफेक्शिज डिसीज के एक्जाम्पल जैसा कि कैंसर, यह आसकता है, और वैं आउट में, पर नौन-इंफेक्शिज दिसस दे रहेंगे और एक infectious दिया रहेगा उसमें से पैचाने में तो cancer, cancer होने के reason या symptoms एक बार read करोंगे चलेगा लेकिन जाना heart attack के यहां पर reason of heart attack जरूर करके जाना क्या क्या reason है heart disease अगर होगा तो उसके लिए हम लोग कौन-कौन सी open heart surgery कौन-कौन से treatment करवा सकते है तो यह चार्ट आ सकता है तो इसको करके जाना है ठीक है होगे हमारा यह भी चप्टर अच्छे से force and pressure में contact force और non contact force के example करके जाना जाएशा कि अगर किसको pull करना है तो मुझे contact करना पड़ेगा push करना तो भी मुझे इसको touch करना पड़ेगा बराबर की नहीं इस तरीके ना कौन्टेक्ट में मेगनेट मेखनेट रखेंगे तो भी ta1 और cuadi क्टेक दीट से नॉन कॉणंटेक्ट फोर्स और नॉन कॉंटेक्ट फोर्स का डिफरेंस करके जाना जरूर ठीक है इस तरीकेसे नेट्स फोर्स और नॉन लोख फार्स काित नेढम स् Dewुकिस अ लगाएंगे मतलब magnitude दोनों force का क्या रखेंगे उपर नीच रखेंगे कम जाधा रखेंगे से magnitude का force नहीं लगाएंगे opposite direction में तो उसको बोलेंगे unbalanced force, त्या रखना, inertia सबसे important, mark कर लेना, inertia का मतलब the tendency of object to remain in existing state, कोई भी object उसके existing state में रहना पसंद करता है, concept बताने का time नहीं, तब भी में बताने के कोशिश कर रहा है, थोड़ी बहुत meaning, अगर आपने थोड़ा भी नहीं पड़ा तो काम आ जाएगा, types of inertia जरूर करके जाना, inertia of motion, inertia of direction of inertia, यह नाम जरूर याद करके जाना, ठीक है ना, types of inertia पहला है, inertia of state of rest, inertia of rest, inertia of motion, direction, inertia, 3 inertia का type है, सबसे important, what is the pressure, force exerted perpendicular on unit area is called pressure, pressure का formula force upon area, unit of pressure क्या होता है, unit of pressure होता है, पास्कल और newton per meter का square, त्यान रखना है, ठीक है, one bar pressure होता है, 10 to power 5 का, पास्कल के बराबर, सबसे बढ़े, if area increases, pressure reduces for the same force, and if area decreases, मतलब area बढ़ेगा, तो pressure गटेगा, area गटेगा, तो pressure बढ़ेगा, simple, यह बाला बात त्यान रखना है, नेक्स्ट बढ़ेगा, प्रिंसिपल करके जाना, निकला, उतना ही, बायों सी force, इसको पर लगेगा, the force is equal to the weight of fluid, displaced by the object, आर्की मेडिस प्रिंसिपल, जरूर करके जाना, आर्की मेडिस प्रिंसिपल, जरूर, डेंसिटी का formula, मास अपन वाल्यूम, रिलेटिव डेंसिटी का formula, डेंसिटी आपन डेंसिटी आपन डेंसिटी आ इक आपको सेल दिखाने का, बल्ब दिखाने का, एक की दिखाने का, खतब जिछी एलेक्रिक सेल कीट का डायग्राम आएगा, वो करना, यह मत कर लेना, इलेक्रिक सेल का मतलब क्या होता, सबसे important का, what is the function of electric cell, to main function of various electric cell is maintain constant potential difference, क्या काम होता है, constant potential difference maintain करना, यह वाला डायग्र रोड के होता, वो कैसा होता, positive terminal होता है, यह याद करके जाना, true false के लिए आ सकता है, willing the blanks के लिए आ सकता है, zinc negative, graphite rod positive, GPZN, GPZN, इसा याद करके जाना, फिर यह lead acid cell, जादा important नहीं है, लेकिन थोड़ा बूत है, तो एक बार देखके जाना, lead acid cell, एक container है, इसके अंदर electrode होत किया, इतना जरूर करके जाना, ठीक है, सबसे important, मैंने यहाँ पर मार्क नहीं कहा, लेकिन nickel cadmium cell, various gadgets are available, which is required to carry different places, just nickel cell, cells are 1.2, इस में से मैं बता देता, आपको रुका, इस में से नहीं, रुको, एक मिन, एक मिन, एक मिन, एक मिन, एक मिन, लीड, storage, sales, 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 are capacity to deliver large current, हैं, यह lead, acid, sales, are used in car, truck, motorcycle, and uninterrupted power supply, मतलब UPS, uninterrupted power supplies, कौन सा sale use किया जाता है, car, truck, motorcycle में, को आपको याद रखना है, lead, acid, sale, कौन सा sale, lead, acid, sale, यह ज्यान रखना है, बुलना मद, बुलना मद, lead, acid, sale, फिर यह वाला नाइग रहा है, मैं को इसा दिल से लग रहा है, कल वाले paper में यह आ YouTube पे मचाने वाला, मचाने वाला, ठीक है, तो simple electric sale में देखो, क्या-क्या याद रखना है, electric circuit में बल्प लगाना है, एक आपको sale लगाना है, और एक plug की लगाना, बस, इतना ध्यान रखना है, यह वाला electromagnet, यह करके जाना, electric bell का diagram ज़रूर राद करके जाना, और time मिले तो प इस तो ओबिसली सब बच्चे पढ़ने वाले हैं तो उसमें क्या बताने का, अब हमने लोग आ जाते हैं, inside the atom के अंदर, फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-फटा-प्लंसं-प्लंप पुडिंग मोडल क् जाता है, important नहीं है, लेकिन एक बार रिट करना, सबसे important question आता है, कि why atom is electrically neutral, atom electrically neutral क्यों होता है, because the distribution of positive charge is balanced by the negative charge on the electron, electron में जो नुकलेस के अंदर, जो proton का positive charge होता है, उसको balance करते है, negative charge of electron, मतलब positive charge, electron के negative charge से balance हो जाता है, balance होने के बच्चे से total charge zero हो जाता है, that's why atom is electrically neutral, खता है, यह वाला, इसका answer और भी है, दो तरीके से दिया हुआ है, सबसे important, rudder for nuclear model of atom, rudder for nuclear model of atom, बाहर का आवाज बन करना, rudder for nuclear, rudder for nuclear, rudder for nuclear model of atom, इसके अंदर देख लो, आप लोग क्या आएगा, there are positive charge nucleus at the center of atom, rudder for nuclear model क्या बोलता है, atom के center में positive charge nucleus होता है, पहला point, almost the entire mass of atom is concentrated in the nucleus, देखो, atom बढ़ा मान लो, nucleus छोटा सा, लेकिन nuclear का वजन बहुत जादा होता है, तो इसके लिए बोला जाता है, कि पूरे atom का mass, जादा से वजनदार का आप है, center में है, तो पूरा negative, यह जान रखना, negative charge particle is called electron, atom के अंदर जो negative charge particle है, वो electron है, rudder for nuclear ने बताया है total negative charge on the, all the electron is equal to the positive charge on the nucleus, as the opposite charge are balanced, that's why atoms are electrically neutral, तो electrically neutral के दो-दो अनसर है, जो भी आपको अच्छा लगे लिख लेना, there is an empty space between the revolving electron and the atomic nucleus, atom के अंदर empty space present होता है, खाली जगा, ठीक है, rudder for scattering experiment, अगर आप एक बार चाहो, तो देख लेना, यह scattering experiment का diagram ज़रूर करना है, अगर time मिले तो gold foil वगेरा use किया जाता है, alpha particles के उपर डाला जाता है, तो just, more stable orbit atomic model, तो यह एक क्या बोलता है, electron revolving around the atom nucleus lies concentrated, electron गूमते हैं, nucleus के around, पहला बोलता है, energy of electron is constant, while the electron अगर किसी orbit में गूम रहे है, तो उसका energy constant रहेगा, बदलेगा नहीं, लेकिन जब तीसरा postulate बोलता है, कि जब electron किसी high energy level से low energy level में जम करता है, तो वो energy release करता है, देखो मैं concept बताने की भी कोशिश कर रहा हूं, यह bore का third postulate बोलता है, तो यह विकपर करके जाना, nucleus क्या होता है, nucleus contains two types of subatomic particles, is called nucleus, एक होता proton, एक होता neutron, nucleus के अंदर proton और neutron होता है, यह करके जाना, ठीक है, how many types of subatomic particles, proton, neutron, electron, which subatomic particles, electrically charged proton and electron, nucleus के पास कोई charge नहीं होता, electrically charged कौन होता, proton और neutron, sorry proton और electron, shells होते हैं, पहला shell K, L, M, N, कौन से shell में कितने electrons आते हैं, वो इस formula से diversified होता, N का value 1, तो पहले shell में 2 आते, दुस्रे shell में 8, तिस्रे shell में 18, फिर 32, तो यहां पर आपको मैंने लिखके दिया हुआ है इस तरिके से shell-wise electronic, what is the electronic configuration, shell-wise distribution of electronic atom of an element is called electronic configuration, यह करना, यह वाला देख लेना, electronic configuration निकालना, आप सीख लेना, carbon का atomic number कितना है, छे, तो पहले वाले में कितने आएंगे 2, दुस्रे वाले में कितने आएंगे 4, तो इसका electronic configuration हो गया 2, 4, easy है, फिर इसका nitrogen का पहले वाले में कितन ना सकते 2, दुस्रे वाले में 8 आ सकते, लेकिन बचे कितने 5, तो इसका electronic configuration होगा 2 और 5, एक बात बताता हूं, electronic configuration लिखने के बाएंगे जो last वाले shell में जो electrons होते, उसी को बोलते, valence electron, valence ही नहीं बोलते, valence electron, valence ही किसको बोलते हैं, मैं समझाओंगा, ठीक है, चलो मैं आप देखो, यह जो valence electron जो आपका आया है 5, अगर यह valence electron का value 4 से बढ़ा है, तो valence निकालते समय आपको उसको minus करना है, किस में से 8 में से, तो 8 में से 5 को minus किया, तो valence कितना आ गया 3, तो मेरा 2 सवाल है, valence electron कितना है nitrogen का 5, valence कितना है 3, अगर valence electron 5 से बढ़ा है, तो उसको निक लिटियम का एटमिक नमबर कितना होता है लिटियम का 3 इसका इलेक्ट्रों कितना है वन तो इसका वेलेंस इलेक्ट्रों कितना है वन क्योंकि चार से चोटा होगा वेलेंस इलेक्ट्रों तो वेलेंसी वेलेंस इलेक्ट्रों ही हो जाता है यह बात द्यान रखना ठीक है तो को अपर मतलब है यहां पर तक मतलब का मतलब क्या होता है नमब्वा ओप Atomic number एक atom की अंदर जितने proton present होते हैं वो ही उसका atomic number होता है जैसा carbon के अंदर कितने proton है 6 तो carbon का atomic number कितना है 6 समझ में आ गया तो isotope का मतलब होता है दो अलग-अलग atom है लेकिन उनके atomic number same होगा मतलब number of proton same होगा but having different mass number मतलब atom have same element atom having different mass number is called isotope some element in the nature have atom of the same atomic number but different mass number मैं बोल रहों वो लिखना some atom same atomic number but different atomic mass number is called isotope same atomic number but different atom जैसे carbon का isotope देखो c12 c13 c14 सबका atomic number देखो छेचेचे लेगन atomic mass number देखो number of neutrons किया अलग अलग है मतलब atomic mass number अलग अलग है ज्या नखना कर लोंगे कर लोंगे कर लोंगे क्या कुछा proton का नमबर तो यह जो निची लिका रहेता है यह वो ताप proton का नमबर यह आएंप है number of neutron कैसा निकालते उपर वाले में से निचे को definition जरूर करके जाना कि फीर आपको येवाला चार्ट ये वाला ओंड की प्रॉपरटीच इंवाले इस शौलेड का वज्यूम एलेंट मतफ सालीड का वल्यूम फिक्स होता है स्वाले का निग्लेशिबल पीक्षी ते सालीड का इंतर मोलिक्विकलर फोरस होता है और मिनिमं क्या होता डिस्टंस ब्रिक्रिव क्या ओ- इलिमेंट क्या होता क्या अगेल यह क्षाइड मिकल्ट सब्सक्राइब phase मतलब क्या होता part of matter having uniform composition is called phase homogeneous mixture में क्या होता when all components of mixture form the same one phase और अलग-अलग phase बनाएंगे उसको heterogeneous picture बोलेंगे ध्यान रखना solution का definition क्या है solvent मतलब जो solution में ज्यादा मातरा में present है solute मतलब जो solution के अंदर कम मातर में present है कॉलोईड का मतलब क्या वह थोड़ा सा देखना लेकिन milk ज्यान रतना milk is a example of कॉलोईड milk किसका एक्जामपल है और थोड़े बहुत यहां पर कॉलोईड के बारे में पढ़ लेना जो भी है यहां पर फिर यहां पर जोगो water क्या है h2o water के अंदर एलिमेट कॉन से hydrogen और oxygen है hydrogen कितने टोटल दो है oxygen कितने टोटल एक है तो इससे आ गिया तो यह आ सकता थोड़ा सा easy भी देखने में क्या जाता सबसे important एक पक्का एक सवाल पक्का है किसी चीज पर आ सकता है क्या लिखना है आपको क्या लिखना है carbon और oxygen का carbon dioxide का ओक्साइड का ओलेकुल फॉर्मूला लिखना है तो पहले carbon लिख दो oxygen का वैलेंसी कितना होता चार oxygen का वैलेंसी कितना होता है दो लिख दिया अब cross multiply कर दो वैलेंसी का देखो कर लिया carbon का वैलेंसी आ जाएगा यहां पर देखो carbon का वैलेंसी oxygen के निचे देखो यह देखो यह चार इदने oxygen के निचे अब मुझे बता दो और चार दोनों 2 से डिवाइड होते है दोनों को 2 से तो CH4 यहां पर nitrogen एक है तो cross multiply करो nitrogen को देखो इससे तो एक है तो लिखते है कि जरूरत है hydrogen कितने हो जाएंगे 3 तो यह हो गया हमारा ammonia का molecular formula this is methane this is ammonia नाम याद करके जाना देखो इसको cross multiply करो तो यह बन जाएगा आपका FE2S2 लेकिन यह 22 से डिवाइड करो तो क्या बनेगा स्र तो देखो मैंने पूरा बता दिया भाई यह most IMP मैं लिख रहा हूं यहां पर लिख रहा हूं यह मैंने लिखती है mark my word एक question पक्ताएगा कल analysis में आके देख लेना कितने question repeat हुए मैं वापस बता रहा हूं 8 standard के subscriber का मैं इसके लिए 8 standard की वीडियो काम आते है मैं सभी 8 standard से request करता हूं आप 8 standard में आपके friends लोगों को share करो और मुझे पता चल गया कि 8 standard के subscriber बढ़ गये आपके वीडियो में 9 standard से पहले लाओंगा तो फटा फट 8 standard वाले subscriber बढ़ाओ जल्दी से ठीक है metal and non metal ductility जाओ description में और भी वीडियो दे रखे वो भी जाना कर दक्तिलिटी मतलब metal की property होची metal को हम लोग खीच-खीच के वायर की form में convert करते है conductivity मतलब metal can conduct electricity लेकिन कौन सा metal होने के बावजूद भी electricity conduct नहीं कर पाता है सब्सक्राइब करते हैं यह करके जाना कि नॉन मैटल क्या होते हैं नोबल मैटल सब्सक्राइब नॉबल मैटल के बारे में पढ़के जाना गोल्ड विच 100% प्योरिटी के वाले गोल्ड को बोलते हैं हम लोग 24 करेट गोल्ड यूजेस अब नॉन मैटल पढ़के जाना और यह चार्ट जरूर देखके जाना 24 करेट गोल्ड होगा तो 100% प्योर होगा 22 करेट गोल्ड होगा तो 91.66% प्रेयर होगा एक होगा तो 75 तो यह तीनों जरूर करके जाना आप लोग याद करके ठीक है का मतलब क्या होता है अलोई मतलब होमोजीनियस mixture of more metals होमोजीनियस mixture of metal with non-metal तो यह अलोई का definition पका करके जाना यासे ठीक है को रोजन के बारे मैं अगर देखना ओट्र जरूर यकबार देख लेना ऊपर उपर रहर जादा इंपोर्टन नहीं लेकिन फर्त कर बदके बदांभ लुजिन फ्रूर तो घरम रखने में मदद तो करता है, लेकिन जब carbon dioxide का amount कुछ level से ज़्यादा increase हो जाता है, तो क्या हो जाता, carbon dioxide ज़्यादा क्या करता है, temperature मतलब जो भी sunlight से raise आरी उनको absorb कर रहेगा, earth का temperature कुछ earth से ज़्यादा बड़ा देता है, तो इसी problem को हम लोग बोलते green house effect, उससे ज़्यादा important चीज मैं अभी बता रहूँ, यहाँ पर जो लिखा न, carbon dioxide, nitrous oxide, methane, cfc, यह चारो की चारो green house gases है, these all are green house gases, odd man out में पक्का एक सवाल आएगा देखना, carbon dioxide, nitrous oxide, methane, cfc, इनके साथ में एक और किसी को दे दिया होगा, company से, देखो, company से oxide और sulfur nitrogen के oxide निकलते है, पानी के साथ mix होते, oxides mix with water, और क्या बना देते है, acid बना देते, कौन-कौन सा acid, sulfuric acid, nitric acid, और nitrous acid, बारिश के साथ, पानी के साथ निच्चे आता है, water drop के साथ निच्चे आता है, जमिन के साथ मिलता है, उसी को हम बोलते है, acid rain, acid rain स से, क्या-क्या problem होती है, जस्ट एक बार उपर-उपर से, रीड कर लेना, आ गया तो, मैं इससे जादा, इसमें जादा, आएंपी नहीं बताने वाला हो, आपको, जैसा मैंने बोला है, प्लीज इस चाप्टर को, अपने इस आप से कर लेना है, लेकिन, जो आएंपी बताना लेकिन, इसमें मैं एक बता दूँगा, कि भाई जो, भुकम को मेजर करने का जो इंस्ट्यूमेंट है, ये, ये वाला प्लीज एक बार कर लेना, भुकम को मेजर करने वाला इंस्ट्यूमेंट, ठीक है, इसमें भी कमी आएंपी मैं बता रहों आप लोग को, लेकिन जरू जो बता रहो बोतके जाना, टाइट्स-ओफायर, Class A में शॉलिड विका टै सक्ष ज को हम लग क्लास बशुलिण उपर ष WOW कर झाना Th? Class A में। इलेक्रिकल सब्सक्राइब तो यह बहुत ज्यादे इंपोर्टन था लेकिन थोड़ा बहुत यह क्या मैठेड है मैठेड फॉर फायर एक्सिंगिशन एक बार जस्ट रिट करना फिर है कॉज ओब लेंड स्लाइड क्यों होती है वो रिजन जरूर करना लेकिन कॉज जरूर करना चीक है बस तो यहां पर हमने पूरा साइन्स का आएंप दे रहाए सेमिस्टर एक्जाम का तो प्लीज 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 अगर अब तक आपने एट स्टेंड़ वाले अगर आपने वीडियो को श पूर तो बोती कियार